हाई गाईज आम स्तुति फ्रॉंग ईविद्यार्थी और इस सेशन में करेंगे क्लास 11 चाप्टर इंट्रोडाक्शन टू अकाउंटिंग का एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक यह टॉपिक है डबल एंट्री सिस्टम यह बहुत इंपॉर्टेंट है समझना क्योंकि हमारी पूरी अकाउंटेंची डबल एंट्री सिस्टम पर बेस्ट होती है आगे आने वाले जितने भी चाप्टर हम करेंगे जितने भी प्राक्टिकल आस्पेक्स हम कवर करेंगे सारे डबल एंट्री पर बेस्ट होंगे तो हमें पता होना चे यह डबल एंट्री सिस्टम ऑफ अ transactions are recorded. मतलब, it is a system in which debit aspect and credit aspect, both aspects of a transaction are recorded. हर transaction के 2 aspects होते हैं, एक debit aspect होता है और एक credit aspect होता है. Double entry system, वो system है जिसमें हम धूना aspects को record करते हैं. For example, 1 transaction देते हैं, जैसे purchase of goods और cash payment. तो इसमें 2 चीजे involved हैं दो aspects involved हैं. एक तो गुड्स को पर्चेस करना और दूसरा कैश का पेमिंट करना तो क्या एस्पेक्स हैं? दो आस्पेक्स हैं Receiving of Goods हमारा हो जाएगा Debit Aspect और Payment of Cash हो जाएगा Credit Aspect Double Entry System में दोना आस्पेक्स को क्लियरली रिकॉर्ड किया जाता है Payment of Cash को भी रिकॉर्ड करेंगे और Receiving of Goods को भी यानि Debit Aspect को भी रिकॉर्ड करेंगे और Credit Aspect को भी तो यह था हमारा Double Entry System In Double Entry, A Complete Record of Transaction is Maintained दोनों आस्पेक्स कवर होते हैं तो पूरा Transaction रिकॉर्ड किया जाता है क्योंकि हर Transaction का Debit Aspect और Credit Aspect रिकॉर्ड हो रहा है इसका मतलब Debit और Credit Side दोनों की Totals हमेशा Equal होंगे क्यों? क्योंकि दोनों आस्पेक्स को हमेशा Record किया जाएगा हर Transaction के Case में Equal Basis पे तो यह था हमारा Double Entry System इन विच वी रिकॉर्ड बोट दा आस्पेक्स Debit Aspect और Credit Aspect इसलिए इसको Double Entry बोलते है क्योंकि दो साइड इसकी Entries आती है एक Debit Side आती है और एक Credit Side आती है तो यह था Double Entry का Concept I hope आपको यह Concept समझ आया होगा अगर आपको अभी भी कोई दाउट है आती है रिक अला क्या आती है